नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, अगले सात दिनों में जिंदगी का एक नया रूप आपको दिखेगा। जी हाँ, पांच पांच एक साथ मंगल घटनाएं आपके जीवन में घटेगी। आपको काफी समय से और बेसब्री से इसी समय का इंतजार था मित्रों, क्योंकि आप बहुत लंबे समय से अपने जीवन में दुख भोग रहे थे। तो अब आपका समय आ गया है। अब आपके जीवन में पुनः लौटेगी खुशियां और आपका जीवन होगा धन्य। मित्रों, दिनांक 13 अगस्त से 20 अगस्त तक आपके जीवन में कौन सी ऐसी घटनाएं घटने वाली है जो आपके जीवन पर प्रतिकूल प्रभाव डालेगी, कौन सी चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा और कौन सी सावधानियां आपको बरतनी पड़ेगी, इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। साथ ही यह सात दिन व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए कैसे रहने वाले हैं, आखिर कौन से परिवर्तन इनके जीवन में आने वाले हैं, यह सारी बातें भी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले तो मित्रों, जो भी भक्त अपने माँ से प्यार करते हैं, इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। मित्रों, वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि हमारे गुरुजी ने बड़ी ही मेहनत से आप सभी के लिए इस विशेष राशि फल का निर्माण किया है। तो हमारी इस मेहनत के बदले आपसे सिर्फ इतनी सी विनती है कि शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ते हैं अगले सात दिनों के महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। मित्रों, घर में पहचान वाले लोगों की आवाजाही लगी रहेगी। रिश्तेदार भी घर में आते जाते रहेंगे, जिसकी का वातावरण जो है सकारात्मक रहेगा। लेकिन आपको व्यवस्था बनाकर रखनी होगी, क्योंकि एक साथ इतने जनों का आगमन आपके लिए थोड़ी सी दुविधाएं उत्पन्न कर सकता है। मित्रों, आपको अपनी लाइफ स्टाइल को और बेहतर बनाने के लिए आपके प्रयास जो है बढ़ाने होंगे और यही प्रयास आपके सफल रहेंगे। सिर्फ अपने कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से करते चलें, अर्थात जैसी योजनाएं आपने बनाई है उसी के अनुरूप कार्य करते चलें। और घर के किसी सदस्य की स्वास्थ्य संबंधित परेशानी की वजह से कुछ महत्वपूर्ण कार्यों में व्यवधान भी आ सकते हैं।
मित्रों, आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा। घर परिवार में आपकी उपस्थिति बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और मायने रखती है, इसलिए थोड़ा सा समय घर परिवार के लिए भी निकालें, परंतु उनकी देखरेख आपकी ही प्राथमिकता रहेगी। इस समय किसी अपरिचित व्यक्ति से चिकनी चुपड़ी बातों में बिल्कुल ना आए। किसी अपरिचित व्यक्ति से जुड़ना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है मित्रों। साथ ही अगर कारोबार में कोई नया प्रयोग अमल कर रहे हैं, कोई नया कार्य शुरू करना चाह रहे हैं, तो आपको बता दें कि प्रयास करते रहें, क्योंकि कभी-कभी बूंद-बूंद से ही सागर भराता है। यह बात ध्यान रखिएगा मित्रों, आपको इसके बेहतर परिणाम मिलेंगे, आज नहीं तो कल। और किसी भी तरह का यदि आप कागजी कार्रवाई कर रहे हैं, पेपर वर्क करते समय सावधान रहना जरूरी है। एक एक कागज को अच्छे से पढ़ लें, एक एक शब्दों को बारीकी से पढ़ लें, क्योंकि छोटी सी गलती भी बहुत बड़े नुकसान का कारण बनेगी और फिर आपको पछताने के अलावा कुछ भी हासिल नहीं होगा, क्योंकि ग्रह साफ साफ संकेत दे रहे हैं कि आपके साथ धोखा होने की पूरी संभावना है। वैवाहिक संबंध मधुर रहेंगे और बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद से सहयोग घर में सकारात्मक ऊर्जा बनाकर रखेगा। मित्रों, गैस और एसिडिटी की समस्या बढ़ सकती है, तो संतुलित खान-पान रखना आपके लिए बहुत जरूरी है। घर के वरिष्ठ सदस्यों का आशीर्वाद व स्नेह आप पर बना रहेगा और एक सफल जीवन के लिए, एक सुखी जीवन के लिए घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद हमारे ऊपर होना बहुत जरूरी होता है। मित्रों, आपको बता दें कि जो महिलाएं हैं, उन महिलाओं के लिए यह समय महत्वपूर्ण होगा जो किसी नए कार्य की शुरुआत करना चाहती है। मित्रों, आपको बता दें कि आपकी क्षमता एवं प्रतिभा अपना मुकाम हासिल करने में मदद करेगी। आपको आपकी क्षमता का अंदाजा नहीं है मित्रों, आप अक्सर हर बार सिर्फ यही बात मानकर बैठ जाती है कि आपसे नहीं होगा। इस वहम को मन से निकाले, क्योंकि समय अब बदल गया है। परंतु किसी के भी साथ व्यर्थ की बहसबाजी में बिल्कुल ना उलझे। सिर्फ अपने काम से मतलब रखें, अपनी प्रतिभा को पहचानें। और मित्रों, आपको बता दें कि यदि किसी भी व्यक्ति या किसी भी अपनों से अगर व्यर्थ की बहसबाजी में उलझे, इससे आपका नुकसान ही होगा, साथ ही संबंध भी बिगड़ेंगे। अपना कार्यभार हल्का करने के लिए दूसरों के साथ भी कार्य बांटने का प्रयास करें, क्योंकि कभी-कभी होता यह है मित्रों कि आप अपनी क्षमता से ज़्यादा कार्य अपने ऊपर ले लेते हैं, जिसकी वजह से आप उस कार्य के बोझ तले दब जाते हैं। पुरानी नकारात्मक बातों को याद करने की बजाय वर्तमान में ही रहे तो आपके लिए बहुत बढ़िया एवं उचित रहेगा।
अगर व्यवसाय से संबंधित कोई विभागीय जांच चल रही है तो उसका परिणाम आपके हक में ही रहेगा। मित्रों, सरकारी सेवारत लोगों को पदोन्नति के अवसर मिलेंगे तथा साथ ही स्थान परिवर्तन भी संभव है और पति पत्नी के बीच घर की किसी बात को लेकर वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। कोई ऐसी बात उभर सकती है जिसकी वजह से आपके रिश्तों पर आंच आ सकती है, परंतु प्रेम संबंधों में मधुरता बनी रहेगी क्योंकि घर में छोटी मोटी बातें तो होती रहती है। अत्यधिक कार्यभार की वजह से पैरों में दर्द व सूजन की समस्या रहेगी। उचित आराम भी लेना स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। और मित्रों, प्रॉपर्टी अथवा किसी विशेष प्रोजेक्ट को लेकर विचार विमर्श रहेगा। सकारात्मक परिणाम सामने है परंतु आप देख नहीं पा रहे हैं। आप सिर्फ नकारात्मकता पर ध्यान दे रहे हैं और आपकी यही गलती आपको पीछे खींच रही है। कुछ समय आध्यात्मिक तो कुछ समय धार्मिक गतिविधियों में व्यतीत करना जरूरी है, क्योंकि आपको सकारात्मक ऊर्जा यहीं से मिलेगी। और सिर्फ इस बात का ध्यान रखिए कि भावुकता में कोई भी निर्णय ना ले। पेरेंट्स बच्चों के साथ दोस्ताना व्यवहार रखें और ज़्यादा अनुशासन लगाने से उनका स्वभाव और जिद्दी हो सकता है। तो आपको बता दें मित्रों कि अपनी संतान को आपको ज़्यादा रोका टोकी नहीं करना है। इस समय किसी भी तरह की आवाजाही से दूर रहें और समय जो है बहुत अनुकूल है। आपका स्वभाव आपके लिए कई सारी तरक्कियां लेकर आ रहा है, आपको लाभदायक अनुबंध हासिल करवा रहा है, परंतु साझेदारी से संबंधित व्यवसाय में अधिकतर निर्णय आपको ही लेने पड़ेंगे। दिक्कत आने पर किसी वरिष्ठ व्यक्ति की सलाह लेना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। और मित्रों, वैवाहिक जीवन उत्तम रहेगा। अविवाहित व्यक्तियों के लिए विवाह से संबंधित शुभ सूचना मिल सकती है। और ब्लड प्रेशर तथा डायबिटिक संबंधित समस्या है तो लापरवाही बिल्कुल ना करें। अपने दिनचर्या और अपने खान पान को व्यवस्थित रखें। भावनाओं की बजाय प्रैक्टिकल तरीके से अपने कार्यों को संपन्न करें। इससे आप निर्णय लेने में तो सक्षम रहेंगे। सामाजिक तथा व्यक्तिगत कार्यों में भी आपकी व्यवस्था रहेगी और कोई नजदीकी लाभदायक यात्रा भी आपके लिए मित्रों संभव है। मित्रों, ध्यान रखिए कि कोई पुराना मुद्दा उभर सकता है तो अपने व्यवहार पर भी मनन करना जरूरी है। आपका गुस्सा और जल्दबाजी जैसा स्वभाव बनते कार्यों में विघ्न डालेगा, लेकिन घर के बड़े बुजुर्गों का उचित मान सम्मान बनाकर रखें और व्यवसायिक गतिविधियां कुछ मध्यम रहेगी, परंतु भाग्य को दोष ना देकर अपनी कार्य प्रणाली में बदलाव लाने की कोशिश करें। कोई भी कार्य करने से पहले कोई भी मुकाम हासिल करने से पहले उससे संबंधित पूरी जानकारी अवश्य हासिल करें और नौकरी पेशा लोगों का टारगेट पूरा ना होने की वजह से आपके ऊपर तनाव रह सकता है। जीवन साथी का सहयोग व धैर्य आपके मनोबल को बढ़ाएगा और नजदीकी संबंधों के साथ गेट टुगेदर होने से मन प्रफुल्लित रहेगा। तो मित्रों, वीडियो की समाप्ति अब यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी जुड़ जाइएगा।